दोस्तों, अक्सर लोगों को कहते हुए सुना है कि दिल का रास्ता पेट से होकर गुजरता है और भोजन पेट को संतुष्ट करता है, लेकिन कभी हमने ये नहीं सोचा होगा कि जो भोजन हमारा पेट भरता है वह सफलता की अचर सीमा तक हमें पहुंचा सकता है। परंतु देश के Michelin star chef Vikas Khanna जो न केवल एक शेफ है, न सिर्फ एक लेखक, न सिर्फ एक अभिनेता, बल्कि एक नामचीन सेलिब्रिटी में से एक है। उन्होंने खाने को ही सफलता तक जाने का रास्ता बनाया। Vikas Khanna का नाम न केवल भारत देश के हर व्यक्ति की जबान पर है, बल्कि विदेशों में भी उनका नाम विख्यात है। दोस्तों, कुकिंग की दुनिया का reality show Master Chef India अपने नए सीजन के साथ टीवी पर वापसी कर चुका है और अपने दर्शकों के बीच चर्चा में है। सातवें सीजन में रणवीर बरार और गरिमा अरोड़ा के साथ Chef Vikas Khana भी शो में जज के रूप दिखाई दे रहे हैं। मगर क्या आप जानते हैं कि उनके जीवन में एक वक्त ऐसा भी था जब वो कभी ठेले पर पराठे बेचते थे। Vikas Khanna से सेलिब्रिटी Chef Vikas Khana तक के सफर में उन्होंने कई तरह के पापड़ बेले। 14 नवंबर 1971 यह वह तारीख है जब पंजाब के अमृतसर में Vikas Khanna ने अपनी आंखें खोली। जब वह पैदा हुए तो उनके पैर आम बच्चों की तरह नहीं थे, उनके दोनों पैरों के बीच में अंतर था। इस कारण वो करीब 13 साल तक अपने पैरों पर अच्छे से चल नहीं पाए, ना ही वो दूसरे बच्चों के साथ खुलकर खेल पाए। इस मुश्किल समय में माता पिता के अलावा विकास को अपनी दादी का साथ मिला। कहते हैं छोटी उम्र में वो घंटों अपनी दादी को देखते रहते थे। बस यही से कहीं न कहीं उनके अंदर एक शेफ ने जन्म लेना शुरू कर दिया था। माँ और दादी ने उनकी इसमें खूब मदद की। स्टार प्लस पर आने वाले शो मास्टर शेफ को होस्ट करते समय विकास ने बताया था कि बचपन में उनकी दादी अमृतसर की एक छोटी सी गली में पराठे बनाती थी और वो अपनी माँ के साथ उसे बेचते थे। अपने एक अन्य इंटरव्यू में बचपन के एक किस्से का जिक्र करते हुए विकास बताते हैं कि कई बार खाना बनाते हुए जब उनके हाथ जल जाते थे तो उनकी माँ कहती थी, तू खाना मत बना, तेरे हाथ जल जाएंगे। ऐसे में दादी उनकी माँ को टोकते हुए कहती थी, हाथ नहीं जलेंगे तो ये खाना बनाना कैसे सीखेगा। दादी से मिले इस प्रोत्साहन छोटी उम्र में Vikas Khanna को कुक बना दिया। वह महज 14 साल के रहे होंगे जब उन्होंने पेशेवर लोगों की तरह किटी पार्टी के काम शुरू कर दिया था। अमेरिका में अपने रेस्तरां को स्थापित करना विकास के लिए चुनौती भरा रहा। विकास के अनुसार अमेरिका में उन्हें कई रातें सड़कों और स्टेशन पर सोकर बितानी पड़ी। धीरे धीरे नाम बनना शुरू हुआ तो स्थानीय शेफ उन्हें धमकी देने लगे कि वे उनके हाथ काट देंगे, लेकिन विकास पीछे नहीं हटे और वो मुकाम हासिल किया जिसका सपना उन्होंने दादी की गोद में बैठकर देखा था। विकास सिर्फ एक मशहूर शेफ नहीं है, वो एक अच्छे लेखक भी हैं। वो 1200 पन्नों की एक किताब लिख चुके हैं जिसका नाम उत है।
इस किताब में भारत में त्योहार के दौरान बनने वाले व्यंजनों का वर्णन किया है। ये वही किताब है जिसे विकास अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा, भारत के पीएम मोदी, दलाई लामा और हिलेरी क्लिंटन जैसे बड़े लोगों को उपहार में दे चुके हैं। अपने सफर में विकास को फिल्म करने का भी मौका मिला, लेकिन उन्होंने इसे स्वीकार नहीं किया था। कुछ दिन पहले ही में उन्होंने सोनू सूद के लिए मोगा नाम की खास डिश तैयार की थी। इसके अलावा आंध्र प्रदेश की मशहूर डिश डब्बा रोटी के लिए भी Vikas Khanna खूब सुर्खियों में रहे थे। उन्होंने ये हुनर सिखाने के लिए मास्टर शेफ सत्यम का शुक्रिया भी किया था। उनके मुताबिक उन्होंने यह तकनीक सत्यम को ही देखकर ही सीखी। विकास की सफलता हार जीत से मिलकर बनी है, इसीलिए वो लोगों के दिल के करीब हैं। कोरोना संकट में भी वो गरीबों के मसीहा बनकर उभरे। भारत के 75 शहरों में राशन बंटवाने से लेकर ईद पर 2 लाख लोगों को दावत देने तक जिस तरह से Vikas Khanna ने भूखे लोगों का पेट भरने का बीड़ा उठाया, वह किसी से छिपा नहीं है। संकट में उन्होंने जिस तरह से लोगों का पेट भरा, उसके लिए उन्हें हमेशा याद रखा जाएगा। Vikas Khanna को उनके कैमरा फ्रेंडली व्यक्तित्व और अच्छे लुक के कारण एक छोटी भूमिका मिली। इस छोटी सी भूमिका ने उन्हें टेलीविजन में प्रवेश करने का अवसर दिया और वह MasterChef Australia, Hell's Kitchen, Throwdown with Bobby Flay, the Martha Stewart Show, MasterChef India Junior और मास्टर कार्ड ऑफ इंडिया जैसे कई प्रसिद्ध शो में दिखाई दिए। 2011 में जब उन्हें Master Chef India में जज के रूप में साइन किया गया, उन्होंने सीधे 5 साल के लिए जज के रूप में शुरुआत की और यहां तक कि भारतीय शेफ संजीव कपूर के साथ भी काम किया। कंधारी पनीर के लिए Chef Vikas Khana को पहला मिशेलिन पुरस्कार मिला। मिशेलिन पुरस्कार मिलने पर एक इंटरव्यू में उन्होंने अपनी सिग्नेचर पकवान कंधारी पनीर पर बात की थी। आशा है Michelin star chef Vikas Khanna के इस वीडियो ने आपको प्रेरित किया होगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.